मनीश कस्यप अपने ग्री जिला में State Bank of India के बाहर एक दुकान पर चाय की खोखे पर अपने तिन चार दोस्तों के साथ चाय पी रहे होते हैं तभी एक बेखती आता है और अचानक मनीश कस्यप के पाउं पकर कर रोने लगता है मनीश कस्यप हैरान हो जाते हैं परिसान हो जाते हैं कि आखिर ये बेखती अचानक आकर उनके पाउं पर क्युव गिर परा और आखिर ये रो क्यू रहा है हम इस 3-5 मिट की रिपोर्ट में आपको तमाम बाते बताने जा रहे हैं जो कि मनीश कश्यप ने कल कोट में पेशी के बक हमें बताया और ये बकहानी सुनकर साइद आप भी रो परेंगे और आपको भरोसा हो जाएगा कि मनीश कश्यप एक सच्चा इंसान है और मनीश कोई गलती नहीं है बलकि मनीश कश्यप को कैसे फसाया गया है मैं प्रेंश कुमार सिंग और आप देख रहे हैं पॉजेटिव इंडिया अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो खब्रों से अपडेट रहने के लिए कि रिप्या चैनल को सब्सक्र पेशी थी और पेशी के दौरान मनीश कश्यप आये हुए थी इसी दौरान उन्होंने ये कहानी सुनाई और इस कहानी को सुन करके जो कि एक सच्ची कहानी है सुन करके आपको भी लगेगा कि मनीश कश्यप इंसान नहीं बलकि भगबान का रूप है दरसल ये कहानी सुरू होती है बेतिया से मनीश कश्यप के गृष शिला से और आप भी अगर मनीश कश्यप को प्यार करते हैं तो यह कहाणी सच्ची घटना आप जरूर सुनिएगा आपको बताते चले की मनीश कश्यप स्टेट बैंक के बाहर बैठे होते अपने दोस्तों के साथ चाय पी रहे होते हैं तभी एक बेक्ती आता है और मनीश कष्यप के पाउँ पकर कर रोने लगता है मनीश कष्यप हैरान हो जाते हैं मनीश कष्यप उसे उठाते हैं अपने बगल में बैठाते हैं और पूछते हैं कि आखिर आपने मेरा पाउँ क्यो पकड़ा आखिर आप रो क्यूं रहे हैं तब वह वेक्टी मनीश कस्यप को रोते हुए बताता है कि उसका देर लाक रुपया उसके एकाउंट में जमा था लेकिन मैनेजर साहब उसका पैसा नहीं दे रहे हैं और दरसल उसको कहा जा रहा कि अब उसके एकाउंट में पैसा है तो वो बेक्टी का बेटा मर जाएगा उसका बेटा इस दुनिया को छोर कर चला जाएगा ये बात जैसे ही मनीश कस्यप सुनते हैं वे हैरान हो जाते हैं परसान हो जाते हैं कि आखिर किसी बेक्टी का एकाउंट में पैसा है तो आखिर वो पैसा क्यों नहीं निकाल पा र आपने किया है, इंटरनेट बैंकिंग भी आप करते हैं, वो बेक्ति कहता है कि मेरे पास तो मोबाइल ही नहीं है, तो मैं कैसे इंटरनेट बैंकिंग कर सकता हूं, तब मनीश कस्यप को उस बेक्ति पे दया आजाती है, मनीश कस्यप उस बेक्ति को लेकर के बैंक मेनेजर के पहुषते हैं और बैंक मेनज़र से कहते हैं कि दर体क्व यह 12 लाग रुप्या इसके काउंट में था अब यह पैसा निकालना चाहता है alon किए भगाह दे रहे रह siis आखिर कारन क्या है तो बैंक मेनज़र कहता है कि दर इसके एकाउंट में अब पैसा है ही नहीं, इसके एकाउंट से पैसे की निकासी हो चुकी है। ये बात सुनते ही मनीश कस्यप का माथा ठनक जाता है और बैंक मेनेजर से सवाल करते हैं कि आखिर आपको कैसे पता जब इस बेक्ती के पास ना तो ATM काड है ना इस बेक्ती ने अपनी पैसे की निकासी की ना तो ये मोबाईल यूज करता है तो आखिर इसके साथ ना तो साइ बाहर भागा दिया जाता है गाड के द्वारा बेश्ती करके बैंक से बाहर निकाल दिया जाता है मनीश कस्यप के मन में एक ही बात चलती रहती है कि अगर इसके पैसा अगर इस बेक्ती को अगर नहीं मिला तो इसका बेटा मर जाएगा और उसके बेटे को बचाने के लिए मनीश कस्यप बैंक के बाहर से एक वीडियो बनाते हैं और दरसल मनीश कस्यप ये वीडियो बनाते हैं कि देखिए हजारो CCTV कैमरे हर एक बैंक के बाहर लगे होते हैं लेकिन कभी बैंक के बाहर से बाइक चोरी हो जाती है कभी bank के बाहर से किसी का पैसा लूट लिया जाता है तो कभी किसी बेक्ति के account से अबैद निकासी हो जाती है और उस बेक्ति को bank manager द्वारा परतारित किया जाता है भगा दिया जाता है और मनीश का सब उस video को हर एक अधिकारी तक पहुचाते हैं और वो video जब RBI तक पहुच तब RBI की तरफ से एक निर्देश जारी होता है और पटना से अधिकारियों की टीन बेतिया आती है और स्टेट बैंक के मैनेजर से पूस्ताच करती है स्टेट बैंक के मैनेजर को पूस्ताच के दोरान वहां से आये करमचारी कहते हैं कि दरसल अगर अबैद निकासी नहीं हुई है और आपने अगर गलती अगर नहीं की है तो आपको मनीश कस्यप के उपर एक एफायार दर्ज करना होगा और अगर आप एफायार दर्ज नहीं क कराते हैं तो इसका सिधा सधा मतलब होगा कि मनीश कस्यप जो आप पर आरोप लगा रहा है चाहे वो बेक्ती जो पिडित बेक्ती है जो बैंक मेनेजर पर आरोप लग रहा है वो आरोप इसका मतलब माना जाएगा कि सही है और फिर अपनी नोक्री बचाने के लिए बैंक म और उस दोरान एक ख़बर काफी चलती है कि मनीश कश्यप ने बैंक मनेजर के साथ बत्तमीजी की थी, उसके साथ मारपीट की थी और उसी case में मनीश कश्यप के घर की कुर्की जबती हुई है तो आप ये जान लिजे कि मनीश कश्यप ने कोई बैंक के करमचारी से ना तो मार निकासी हो चुकी है और बैंक उसको एंटर्टेन नहीं कर रहा था बैंक उसको धक्ते मार करके भगा रहा था और ये कहानी जब मनीश कस्यप जब कोट में सुना रहे थे तो सुनाते सुनाते मनीश कस्यप की आखे भर जाती है और ये कहानी सुनकर आपको भी लगेगा कि मनी मनिश कश्यप को दो राज्यों को लराने वाला कहा जा रहा है जिस मनिश कश्यप को यादब विरोधी कहा जाता है जिस मनिश कश्यप को मुसल्मान विरोधी कहा जाता है जिस मनिश कश्यप को आरेसेस और बीजेपी का एजेंट कहा जाता है जिस मनिश कश्यप को गुंडा बचाने के लिए अपनी जान को दाव पर लगा देता है अपने घर की कुरकी जप्ती तक करा लेता है और वो कुरकी जप्ती जो हुई थी वो द्रिस भी आपको याद होगा कि जब मनीश कश्यप के घर की कुरकी जप्ती में जो भी समान जप्त किया गया था उसे कोट के आद प्रकृति की देन है और उस पर कोई किसी प्रकार का प्रतिबंध नहीं लगा जा सकता लेकिन मनीश कष्यप के घर से चापा कल तक उधार लिया जाता है और इससे आप समझ सकते हैं कि एक सनव बिहार जी से कहा जाता है वो बेगती किसी दूसरे के लिए लरता था और आज आ रूपे का नाधिर अंसारी को मदद कराया जो कि ब्लड कैंसर जैसे खतरनाक बिमारी से पिरित है इससे आप समझ सकते हैं कि मनीश कष्यप इंसान के रूप में भगवान है और इस कहानी से आपको क्या सिख मिलती है आप कमेंट करके जोर बताईएगा आपको क्या लगता ह कि मनीश कष्यप ने उस बेक्ती की मदद करके क्या बहुत बड़ा गुनाह कर दिया था क्या मनीश कष्यप ने उस बेक्ती की आवाद उठाकर कोई बहुत बड़ा गुनाह कर दिया कोई बहुत बड़ी भारी गलती कर दी थी और क्या मनीश कष्यप जो चल रहा है जो कर र कि मनीश कश्यप के घर पे जो कुर्की जप्ति हुई थी वो कहीं चोड़ी करने के कारण नहीं कोई घोटाला करने के कारण नहीं किसी का खुन चूसने के कारण नहीं बलकि किसी की जिंदगी बचाने के लिए और भलाई के कारण ही मनीश कश्यप अपने घर पर कुर्की जप झाल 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 झाल